अब ये प्रश्नावली फोर पॉइंट तीसरा का क्वेश्चन नंबर तीसरा है। तो हमें ये कह रहा है कि प्रत्येक में के का मान ज्ञात कीजिए यदि त्रिभुजों का क्षेत्रफल चार वर्ग इकाई है, मतलब कि डेल्टा इक्वल टू हमें फोर दे दिया है और ये जो त्रिभुज के शीर्ष दिए गए हैं इनमें जो ये के है इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है सारणिक विधि द्वारा। तो क्या करते हैं कि त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे। क्या हो जाएगा कि डेल्टा इक्वल टू, जैसे कि हम जानते हैं one upon two X one X two X three Y one Y two Y three one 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 हो जाता है। यह सूत्र है त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने का। तो ये मान लीजिए एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया, ये एक्स टू हो गया, ये वाई टू हो गया और ये एक्स थ्री और ये वाई थ्री हो गया। तो हम उनके जगह पर एक्स टू एक्स वन के जगह पर वैल्यू रख देते हैं सारणिक में। तो ये वैल्यू रख दें तो एक्स वन इक्वल टू क्या है, के है। फिर वाई वन इक्वल टू क्या है, जीरो है। फिर एक्स टू इक्वल टू क्या है, फोर है और Y two equal to zero है, तो फोर और जीरो। फिर क्या है, Y three equal X three equal to zero और Y three equal to two है, तो X three equal to zero zero और वाई थ्री इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू, और ये वन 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 हो जाएंगे सेम। फिर अब हम क्या करेंगे यहाँ पर कि सबसे देखेंगे मैक्सिमम जीरो किस पंक्ति में है या किस कॉलम में है। तो हमें दिखाई दे रहा है कि वन अपॉन टू और सबसे ज़्यादा जो जीरो है वो सी टू में है। तो अब क्या करेंगे हम सी टू के अनुसार जिसमें ज़्यादा जीरो रहेगा उसी के अनुसार हम लोग प्रसार करते हैं। अनुसार प्रसार करने पर, और हम क्यों प्रसार करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी संख्या या तत्व या एलिमेंट में किसी भी संख्या से गुणा करेंगे जीरो में तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, जिससे हमें जो प्रसार है वो आसानी से हो जाएगा, ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करना पड़ेगा। तो अब क्या करते हैं, हम प्रसार करते हैं सी टू के अनुसार। तो जैसा कि हम जानते हैं कि जीरो से किसी भी संख्या में गुणा करेंगे तो जीरो ही आएगा। अब बचा दो, तो दो के अनुसार प्रसार करेंगे तो ये आर थ्री का है जो आर थ्री और एलिमेंट दूसरा है तो थ्री और टू कितने हो जाएंगे, फाइव, और जो फाइव है होगा विषम संख्या है तो ये माइनस से खुलेगा, तो यहाँ पर माइनस टू हो जाएगा। अब हम लोग ये भी जानते हैं कि जो इस एलिमेंट को ले रहे हैं वो जिस पंक्ति और कॉलम का भाग होता है उस पंक्ति और कॉलम को छोड़कर बाकी बचे हुए कि उनमें तिर्यक मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये सी टू का भाग है और यहाँ पर सी थ्री का भाग हो गया, और बचे अब के वन और फोर वन, तो यहाँ से के से वन में गुणा करेंगे दें, फिर फोर से वन में गुणा कर देंगे, तिर्यक गुणा क्या हो जाएगा, के से वन में गुणा करेंगे के, और जैसे कि जानते हैं कि गुणा करने के बाद बीच में हमेशा माइनस रहता है, तो यहाँ पर के माइनस फोर <clears throat> से वन में गुणा करेंगे तो उतना ही हो जाएगा फोर ही। अब क्या होगा कि डेल्टा इसको डेल्टा इक्वल टू वन बाई टू, और यहाँ पर क्या है माइनस में ना है तो माइनस टू, माइनस टू से के में गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा कि माइनस टू के हो जाएगा। फिर माइनस से जो माइनस फोर है इसमें गुणा करेंगे तो ये प्लस का एट हो जाएगा। ये सब करने के बाद जो ये डेल्टा की वैल्यू हमें यहाँ पर दी गई थी डेल्टा इक्वल टू फोर जो क्षेत्रफल था, अब यहाँ पर पुट कर देंगे तो delta equal to four one one upon two यहाँ पर हो जाएगा माइनस टू के प्लस एट। इसे क्या करेंगे, इसे तिर्यक मल्टीप्लाई इसमें कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा minus two k plus eight equal to, जब इसे गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा एट। यहाँ पर minus two k equal to eight, और जब इस एट को इधर लाएंगे तो निगेटिव का हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर minus two k equal to eight में से जाएगा जीरो, और यहाँ पर के इक्वल टू जीरो अपान में माइनस टू लेंगे, अपान में आएगा तो इसे माइनस टू से जीरो में गुणा करेंगे, अरे भाग करेंगे तो के इक्वल टू वैल्यू आ जाएगी जीरो, अतः के की वैल्यू है जीरो।